नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज पुनः URBAN BODIES ELECTION के संबंध में चर्चा कर रहा हूं। और सबसे इम्पोर्टेंट सूक्ति को रिप्रेजेंटेशन के पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन के मामले में मैं कहना चाहता हूं कि जिनकी जितनी संख्या भारी उनकी उतनी हिस्सेदारी। इसी सिद्धांत के आधार पर वर्ष 2006 में माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी की सरकार ने ग्रामीण निकायों में कमजोर वर्गों को वांछित प्रतिनिधित्व देने के लिए आरक्षण दिया, एस सी एस टी को आबादी के अनुसार जिले में, और 20 प्रतिशत, चूँकि अति पिछड़ा वर्ग की आबादी काफ़ी है, पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग मिलाकर अनुमानित बावन प्रतिशत जो आबादी है उसमें 30 से 35 प्रतिशत आबादी अति पिछड़ों की है। और उनके प्रतिनिधि चुनकर न तो ग्रामीण निकायों में आते थे और न शहरी निकायों में। शहरी निकायों में 2007 में श्री नीतीश कुमार जी की सरकार ने आरक्षण दिया और एकल पदों पर भी आरक्षण मिला। और इसका परिणाम यह हुआ कि बहुत बड़ी संख्या में एकल पदों पर अनुसूचित जाति और अति पिछड़ा वर्ग के प्रतिनिधि अच्छे अच्छे महत्वपूर्ण प्रतिष्ठित पदों पर आए। आज मैं चूंकि चर्चा करना चाहूँगा एक बड़ी की, DARBHANGA NAGAR NIGAM की एक बहुत इंपॉर्टेंट बड़ी है, यही आधार होगा करीब करीब मैं समझता हूँ कि सभी नगर निगमों की। DARBHANGA NAGAR NIGAM के वर्ष 2002 जिसमें आरक्षण नहीं था, सिर्फ मेरे ख्याल से अनुसूचित जाति के लिए सीट रिजर्व थी दो या तीन, और 2007 जब अत्यंत पिछड़ा वर्ग को भी आरक्षण मिला, तो दोनों का मैं एनालिसिस प्रस्तुत कर रहा हूँ पूरे राज्य की जनता के लिए, अपने व्यूअर्स के लिए और अपने सब्सक्राइबर्स के लिए कि कितना परिवर्तन हुआ है, कितनी विविधता आई है, और विविधता में ही अपने देश की एकता है। और यह पता लग जाएगा कि आरक्षण, पॉलिटिकल आरक्षण ग्रामीण निकाय और शहरी निकायों में क्यों आवश्यक। DARBHANGA क्षेत्र के वैसे व्यक्तियों का मैं आभार प्रकट करता हूं जिन्होंने मुझे 2002 और 2007 की सूचनाएं संकलित करने में सहयोग प्रदान किया है। जहां तक DARBHANGA का सवाल है, चूँकि मैं वहां पे कई पदों पर रह चुका हूं, इसलिए ज़मीनी हकीकत की बहुत माने अच्छी जानकारी भी है मुझे। तो जहां तक DARBHANGA NAGAR NIGAM का क्षेत्र है उसमें मुस्लिम आबादी भी काफ़ी अच्छी है, जिसमें शेख, पठान और अंसारी समुदाय के लोग अच्छी संख्या में हैं, और हिंदुओं में ब्राह्मण, मल्लाह, यादव, तेली, सूरी, धानुक वगैरह की भी संख्या अच्छी है और कायस्थ की भी संख्या यहाँ पर है। और छिटफुट तो जो भी आबादी है वो है। मैं आज एक चीज़ बतला दूँ कि चूँकि शहरी जो क्षेत्र होता है, चाहे वो नगर निगम हो, नगर परिषद हो या नगर पंचायत हो, वहाँ पर चूँकि व्यवसायी वर्ग व्यवसायी वर्ग कई होते हैं, जो माने सामान्य कोटि में भी आएँगे, जो अनारक्षित वर्ग है, जैसे मारवाड़ी हैं या सिंधी हैं वगैरह वगैरह। इसके अतिरिक्त जो अन्य ये व्यवसाय से जुड़ी हुई जातियाँ हैं, वो पिछड़े वर्ग में भी हैं और अति पिछड़े वर्ग में भी हैं। एकाध जाति ऐसी है व्यवसाय से जुड़ी हुई जो अति पिछड़ा में गई है, लेकिन 2010 के बाद हुई है। इसलिए मैं उस जाति को 2002 और 7 के इलेक्शन में पिछड़ा वर्ग में ही काउंट करके मैंने फिगर तैयार किया है। वर्ष 2002 में जब अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण नहीं था, तो सिर्फ शेड्यूल कास्ट के लिए मैं देख रहा हूँ कि चार सीट उस वक्त मेरे ख्याल से रिजर्व ही रहा होगा, और महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण था। तो 2002 का जो जातिवार विवरणी है दरभंगा नगर निगम की, चुने हुए प्रतिनिधियों की, पार्षदों की, वे हैं हिंदू में उच्च जाति में ब्राह्मण पाँच, बाद में एक जो मारवाड़ी समुदाय से प्रतिनिधि थे वो विधायक का चुनाव जीत गए थे, इसीलिए वहाँ पर उपचुनाव हुआ था और फिर ब्राह्मण वर्ग आए तो पाँच से छः हो गया था। राजपूत एक, कायस्थ तीन, और ये और मारवाड़ी समुदाय से तीन थे। ये कुल जो हिंदुओं में उच्च जाति के वर्ग से आए वो नौ हुए, और मुस्लिम से शेख एक और पठान दो, तीन जीत कर आए। इस प्रकार उच्च जाति दोनों धर्मों को मिलाकर बारह तीन पंद्रह जीत कर आए और कुल प्रतिशत इनका जो प्रतिनिधित्व हो गया वो चालीस दशमलव पाँच हो गया। मतलब कि बहुत बड़ी संख्या ये अनारक्षित वर्ग के प्रतिनिधियों ने जीता। पिछड़ी जाति से यादव तीन, सूरी दो, सोनार एक, कलवार एक और तेली दो, कुल नौ, जिनका प्रतिशत चौबीस दशमलव तीन है। अति पिछड़ी जाति से मल्लाह तीन, खटीक एक, धानुक एक, कुल पाँच, और हिंदू से और अति पिछड़ी में जो मुस्लिम जाति से आए वो अंसारी समुदाय से चार जीत कर आए। इस प्रकार कुल नौ और इनका प्रतिशत चौबीस दशमलव तीन है। और अनुसूचित जाति से पासवान से दो और पासी समुदाय जाति से दो, कुल चार, ये प्रतिशत दस दशमलव नौ। तो ये स्पष्ट है कि आबादी होने, लेकिन ये एक है कि चूँकि शहरी क्षेत्र है इसलिए तीनों माने उच्च जाति, पिछड़ी जाति और अति पिछड़ी जाति को मिलाकर वह माने व्यवसाय से जुड़ी हुई जो जातियाँ हैं उसके दस प्रतिनिधि सैंतीस में जीत कर आए। चूँकि वे चुनाव में खड़े होने के लिए सक्षम भी हैं। और ये रहा कि जो मेयर का पद था वो मारवाड़ी वर्ग से मेयर हुए और डिप्टी मेयर कायस्थ जाति से हुए। मैं यह बतला दूं कि जो 2007 का इलेक्शन हुआ उसमें चूंकि आरक्षण हो गया और उस इसका जब प्रतिनिधित्व आप देखेंगे तो लगेगा कि विविधता कितनी आई। वैसी जातियों को भी प्रतिनिधित्व मिला जो सोच भी नहीं सकते थे कि वे दरभंगा नगर निगम में पार्षद हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह रही कि चूंकि एकल पद पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने एकल पद को भी आरक्षित किया था, मामले कोर्ट में भी गए थे, लेकिन इसके बावजूद भी सफलता मिली बिहार सरकार को और एकल पद पर मेयर का पद रिजर्व हुआ दरभंगा में अनुसूचित जाति के लिए और पाँच वर्ष के टर्म में अनु, अनुसूचित जाति पासवान से दो व्यक्ति मेयर के पद पर आए, जो इतना बड़ा सम्मानित पद है जनप्रतिनिधि के लिए। और डिप्टी मेयर के रूप में मुस्लिम पठान आए। अब जो 2007 के चुनाव का जो जातिगत जो प्रतिनिधित्व है वो है हिंदू में उच्च जाति में ब्राह्मण चार, राजपूत एक, कायस्थ तीन, ये कुल आठ हुए और एक मारवाड़ी और एक सिंधी समुदाय से जीत कर आए, ये दस हो गए। और मुस्लिम समुदाय जो उच्च जाति वर्ग से हैं वो शेख चार और पठान दो, छः जीत कर आए। और हिंदू और मुस्लिम दोनों को मिलाकर जो अनारक्षित वर्ग है उनका प्रतिनिधित्व 33.3 तब है जब 20 प्रतिशत आरक्षण मिला अति पिछड़ी जातियों को और अनुसूचित जाति को दरभंगा में आरक्षण मिला जिले की आबादी के अनुपात में, तब भी वन थर्ड सीट उन्हें गया। पिछड़ा वर्ग से यादव तीन, जो पहले भी था, तीन का प्रतिनिधित्व, बनिया एक, सोनार एक, कलवार एक, तेली एक, ये कुल सात हुए।
2010 के बाद तेली अति पिछड़ा में गए हैं, इसलिए अभी मैं जोड़ रहा हूँ नहीं पिछड़ा में। कुल सात का प्रतिनिधित्व है और ये प्रतिशत होता है चौदह दशमलव छः। और अति पिछड़ा वर्ग के जो प्रतिनिधि आए, यह निश्चित तौर पर बतलाता है कि बिहार में कमज़ोर वर्ग का आरक्षण क्यों जरूरी है। और ये आप देख लीजिए कि इसमें मल्लाह चार, धानुक पाँच, हलवाई एक, धीमर एक, खटिक एक, हजाम एक और कुम्हार एक। कोई अनुमान नहीं कर सकता कि हलवाई, धीमर, खटिक, हजाम और कुम्हार से पार्षद का चुनाव जीत सकते थे। और ये प्रतिशत है। और उसके बाद मुस्लिम जुलाहा माने अंसारी समुदाय से चार, कुजरा एक, कसाई एक। कुजरा का जितना कसाई वर्ग से जितना, ये बहुत बड़ी बात है समाज के लिए। और हिंदू और मुस्लिम दोनों को मिलाकर ये प्रतिनिधित्व है 41.7 परसेंट। और अनुसूचित जाति के लिए जो पाँच सीट रिजर्व थी, पांचों पासवान जाति से जीते, इनका प्रतिनिधित्व है 10.4। ये 48 सीट 2007 के चुनाव में थी और ये आंकड़ा है। और इसमें जो वैश्य समुदाय से हैं, ये उच्च जाति से दो, पिछड़ी जाति से चार और अत्यंत पिछड़ी जाति से दो, इसमें भी आठ चुनकर आए हैं। मैं बिहार सरकार से अनुरोध करता हूं कि अभी जो कास्ट सेंसस हो रहा है, जल्द से जल्द इसे पूरा किया जाए। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में तो अपील हुआ ही है, उसमें अच्छे ढंग से पक्ष को रखा जाए और जैसे ही ये मामले सलटते हैं, कास्ट सेंसस हो जाता है तो सभी जातियों का आंकड़ा आ जाएगा। निश्चित तौर पर सभी जिलों में जो आबादी है एससी और एसटी की, उतना प्रतिशत उनको आरक्षण मिलना चाहिए। न केवल नगर निकाय के तीनों नगर पंचायत, नगर परिषद, नगर निगम में, वरन ग्रामीण निकायों के भी पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद में। और 50 प्रतिशत जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का सीलिंग है, 50 प्रतिशत से एस सी एस टी के परसेंटेज को घटाकर जो बचे वो अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग दोनों की जो आबादी आती है उसका जो अनुपात है उसके अनुपात में बचे हुए, अगर मान लीजिए कि 17 प्रतिशत अगर एस सी एस टी का है तो जो बचता है तैंतीस परसेंट, उस तैंतीस परसेंट को अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित कर दिया जाए। यही सामाजिक न्याय के लिए सबसे बड़ा कदम होगा, ताकि समाज के हर कमजोर वर्ग से प्रतिनिधित्व अच्छी संख्या में स्थानीय निकायों में मिल सके। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।